हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। आज की इस क्लास में हम डब्ल्यू एच क्वेश्चंस बनाना सीखेंगे। डब्ल्यू एच मतलब ऐसे वर्ड्स जो डब्ल्यू एच से शुरू होते हैं, जैसे what, when, where, who. इस वीडियो में हम ये सिर्फ चार वर्ड्स से क्वेश्चंस बनाना सीखेंगे। फिर मैं एक अलग वीडियो बना के बाकी जो डब्ल्यू एच वर्ड्स हैं उनसे क्वेश्चंस बनाना आपको सिखाऊंगा। ठीक है, तो एक एक करके हम इनको समझते हैं। व्हाट, क्या। अगर आप किसी से कहें तुम्हारा नाम क्या है, तुम क्या कर रहे हो, ठीक है, राम क्या खा रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं? इन क्वेश्चंस को सुनकर या पढ़कर आप क्या अनुमान लगाते हैं कि हम क्या कर रहे हैं? हम बेसिकली कुछ प्रश्न पूछ रहे हैं कोई जानकारी लेने के लिए। जानकारी किसी व्यक्ति के बारे में हो सकती है, किसी क्रिया के बारे में हो सकती है, किसी चीज़ के बारे में हो सकती है। तो जब हम जानकारी लेते हैं तो क्या हिंदी में वर्ड यूज़ करते हैं अक्सर, तो उसको हम जब इंग्लिश में लिखेंगे तो वो डब्ल्यू एच क्वेश्चन बन जाएगा। जैसे तुम्हारा नाम क्या है, what's your name, what is your name. तो एक जानकारी है किसी व्यक्ति के बारे में, उसका नाम जानना है। और व्हाट इज को हम कॉन्ट्रैक्ट भी कर देते हैं, व्हाट एपोस्ट्रोफी एस। उसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं, व्हाट्स। अगर ऐसे लिखेंगे व्हाट इज योर नेम, इसको अलग बोलेंगे, व्हाट को अलग बोलेंगे, व्हाट इज योर नेम. अगर कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में लिखेंगे व्हाट्स योर नेम, तो ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में हमने इसको यूज किया व्हाट को। और अक्सर बोलने में हम कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म ही बोलते हैं। जब आप किसी से मिलोगे, उससे पूछोगे, भी उसका नाम जानना चाहोगे, तो you will say what's your name. ठीक है, तुम क्या कर रहे हो, व्हाट आर यू डूइंग.
जैसे आप किसी फ्रेंड को फ़ोन करो तो जानना चाह रहे हो कि वो क्या कर रहा है तो you will ask what are you doing. इसको भी कंट्रैक्टेड फॉर्म में कर सकते हैं, what are you doing. What's Ram eating, what's Ram eating. ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में लिखा हमने। अगर फुल लिखना है, what is Ram eating, ठीक है। What time does the train arrive. तो देखिए यहाँ पे जब इसको हम हिंदी में बोलेंगे तो ट्रेन कितने बजे पहुँच रही है, यहाँ पर हिंदी में क्या नहीं आया। तो ऐसा आवश्यक नहीं है कि हिंदी में हर बार जब हम उसको बोलेंगे तो क्या शब्द आएगा। ट्रेन कितने बजे पहुँच रही है, what time does the train arrive. लेकिन हम जानकारी ले रहे हैं, किसकी जानकारी ले रहे हैं, टाइम के बारे में। यहाँ पर वो क्या खा रहा है, यहाँ पर वो क्या कर रहा है, यहाँ पर उसका नाम क्या है। So whenever we want information about a person or about an action or about something, so we normally use the word what. We start the sentence with what. तो what is your name, past tense में भी हो सकता है। राम क्या कर रहा था, what was Ram doing, what was Ram doing. मान लीजिए आप किसी से मिलते हैं, वो आपसे पूछता है किसी तीसरे मित्र के बारे में कि राम क्या कर रहा था, what was Ram doing. तो जब हम जानकारी ले रहे हैं किसी नाम के बारे में, व्यक्ति के बारे में, किसी वस्तु के बारे में, किसी एक्शन के बारे में, so normally we will use the word what and will start the sentence with what. वो कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में व्हाट्स, what, what are. तो इस प्रकार हम जो है व्हाट को यूज करते हैं in sentences. These are interrogative sentences starting with WH, the word is what. अब हम दूसरे वर्ड पे आते हैं when. When बहुत सरल है, हिंदी में इसको कहते हैं कब।
यहाँ कब वर्षा होती है? When does it rain here? तुम कब स्कूल जाते हो? तो अभी भी हम कुछ समय के बारे में जानकारी लेनी है। When do you go to school? तो व्हेन किसी समय की किसी जानकारी हमें लेनी है, कोई इवेंट होना है, कोई एक्शन होना है, किस समय पर होगा। When does train leave for Delhi? Train के लिए, दिल्ली के लिए ट्रेन कब जाएगी? When does school close for winter vacation? सर्दियों की छुट्टियों के लिए स्कूल कब बंद होगा? जब भी आप हिंदी में इसको सोचिएगा, जब भी वर्ड कब आएगा, मतलब हमें किसी स्पेसिफिक समय की जानकारी लेनी है, तो we will always start the sentence with when. और जब आप पढ़ते हैं कोई सेंटेंस जो व्हेन से स्टार्ट हो रहा है, तो आप समझ लीजिए कि ये जानकारी आपको देनी है समय के बारे में, किस समय पर कोई एक्शन होगा। When that event or action will happen. तो ये हो गया हमारा सेकंड वर्ड व्हेन, कब। तीसरा हम क्या शब्द सीखते हैं? तीसरा हमने शब्द सीखना है आज की क्लास में where. Where का मतलब होता है कहाँ, मतलब हमें किसी जगह की जानकारी चाहिए। We want information about a place. When we want information about time. Where when we want information about place. तुम कहाँ रहते हो? Where do you live? तुम कहाँ रहते हो? वो कहाँ जा रहा है? Where is he going? जब कहाँ मतलब किसी स्थान के बारे में जानकारी लेनी है, जिस स्थान के बारे में कोई एक्शन होना है या कोई इवेंट होना है, तो हम का सेंटेंस को हमेशा स्टार्ट करेंगे where. ठीक है, where is your school?
तुम्हारा स्कूल कहाँ पर है? ठीक है। Where did he go, वो कहाँ गया? पास्ट टेंस में है ये, did past tense में है। Where did he go, where did he, वो कहाँ गया। तो अगेन स्थान के बारे में we want some information about the place. जब प्लेस के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो will start this sentence with where. फिर लास्ट में हम जो आज वर्ड हमने करना है, चौथा वर्ड जो करना है, फोर्थ वर्ड is who, कौन। तो किसी व्यक्ति के बारे में हम जानकारी ले रहे हैं, ठीक है। तो who, who के सेंटेंसेस कैसे बनेंगे? तुम कौन हो, who are you. Who is he, वो कौन है। कौन आ रहा है, who is coming. तो ये है तुम कौन हो, मतलब किसी से मिलते हो आप उसको जानते नहीं हो तो आप जानना चाहते हो, किसी को देखते हो उसके बारे में जानना चाहते हो वह कौन है, कौन आ रहा है, ठीक है। Who is playing there, ये भी किसी व्यक्ति के बारे में जानकारी है। वहाँ कौन खेल रहा है, there is वहाँ, वहाँ कौन खेल रहा है, कौन आ रहा है, वह कौन है, तुम कौन हो, ठीक है। मान लीजिए स्कूल में आपने जानना है कि कौन क्लास लेगा, who is taking the class, who is taking the English class. मान लीजिए इंग्लिश सब्जेक्ट की क्लास है, आपको जानकारी नहीं है भी कौन क्लास ले रहा है, तो आपने जानना है, तो आप क्या आपसे पूछोगे who is taking the English class. तो किसी व्यक्ति के बारे में हम जान रहे हैं, हम जानते नहीं है कौन है, तो हमारे जो सेंटेंसेस हैं स्टार्ट होंगे विथ who. ये पास्ट टेंस में भी होगा। Who was coming, कौन आ रहा था। Who was going, कौन जा रहा था। Who was playing there, वहाँ कौन खेल रहा था।
Who took the English class किसने इंग्लिश क्लास ली? ठीक है? तो इस प्रकार हम जो है डब्ल्यू एच वर्ड्स से क्वेश्चंस बनाते हैं। तो आज की इस क्लास में हमने चार वर्ड सीखे। पहला वर्ड है क्या, मतलब हम किसी व्यक्ति के बारे में जान के जानकारी लेते हैं, किसी एक्शन के बारे में जानकारी लेते हैं, किसी सिचुएशन के बारे में जानकारी लेते हैं, तो क्या। When, जब समय के बारे में जानकारी लेते हैं कि किस समय पर कौन एक्शन हो रहा है, कौन सी घटना घट रही है। Where, कहाँ पर घट रही है, किसी जगह के बारे में जानकारी लेनी है। We want information about a place. And who, किसी व्यक्ति के बारे में जानकारी लेनी है। तो अगली क्लास में हम जो अन्य वर्ड हैं डब्ल्यू एच के, उनके बारे में सीखेंगे। तो अगर आपका कोई डाउट हो तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझसे पूछें, मैं आपका डाउट्स क्लैरिफाई करूंगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, आप इसे प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। और अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 उसे सब्सक्राइब भी करें। Thank you.